नमस्कार, News4Nation देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ रश्मि। बीजेपी और जनता दल यूनाइटेड के बीच की खटपट अब साफ देखने को मिल रही है। बता दें कि जहां एक तरफ Bihar में विधान परिषद का चुनाव है तो वहीं दूसरी तरफ यूपी में विधानसभा चुनाव होने वाला है। ऐसे में सीट के बंटवारे को लेकर अब भी पेच फंसा हुआ है और यही वजह है कि जहां एक तरफ Bihar में विधान परिषद के चुनाव को लेकर जनता दल यूनाइटेड ने यह साफ कर दिया है कि इस बार 50-50 का फॉर्मूला ही Bihar में लागू होना चाहिए, तो वहीं दूसरी तरफ यूपी में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर भी सीटों का बंटवारा अब तक बीजेपी और जनता दल यूनाइटेड के बीच नहीं हुआ है और यही वजह है कि मामला फंसता हुआ नजर आ रहा है। एक तरफ जहां बीजेपी चाहती है कि इस बार यूपी में सीएम योगी आदित्यनाथ की ही सरकार आई, तो वहीं दूसरी तरफ बीजेपी ने ये भी साफ कर दिया है कि ज़्यादा टिकट जो है या ज़्यादा सीट जनता दल यूनाइटेड को देने के पक्ष में बीजेपी बिल्कुल भी नहीं है और यही वजह है कि ये माजरा अब फंसता हुआ नजर आ रहा है। ऐसे में संभावना ये भी बन रही है कि क्या जनता दल यूनाइटेड बीजेपी से अलग होकर यूपी में चुनाव लड़ने जा रही है। ऐसे में इस खबर को लेकर और क्या कुछ अपडेट है, किस तरह से सीट की मांग जनता दल यूनाइटेड की तरफ से की गई है और मांगने के बावजूद अब तक आखिर क्यों बीजेपी ने जनता दल यूनाइटेड की बात नहीं मानी है? क्योंकि बात करें तो Bihar में एनडीए की सरकार है, बीजेपी और जनता दल यूनाइटेड गठबंधन में है, लेकिन इसके बावजूद सीटों को लेकर जो टकरार है वो अब भी देखने को मिल रहा है। ऐसे में क्या कुछ अपडेट है, किस तरह से सीट को बंटवारे को लेकर ये पेच फंसी हुई है, इसकी पूरी जानकारी आपको देते हैं। बता दें कि जेडीयू के यूपी प्रभारी केसी त्यागी ने कहा है कि अब एक दो दिनों से ज्यादा का इंतजार नहीं किया जा सकता। सीटों की घोषणा नहीं हुई तो जेडीयू अपने बल पर चुनाव लड़ने को पूरी तरह से तैयार है। उन्होंने कहा है कि भाजपा के साथ हमारा गठबंधन है और चाहते हैं कि यूपी में दोनों साथ लड़े, लेकिन भाजपा की ओर से सकारात्मक पहल अब तक नहीं हो सकी है। अब एक दो दिनों में भाजपा की ओर से पहल नहीं की जाती है तो हम निर्णय ले लेंगे। बता दें कि जेडीयू नेता ने कहा है कि भाजपा के बड़े नेताओं से केंद्रीय मंत्री आरसीपी सिंह की बातचीत हुई है। उन्होंने गृह मंत्री, रक्षा मंत्री आदि से भी बातचीत की है। केसी त्यागी ने बताया है कि वे स्वयं भी योगी आदित्यनाथ से मिलकर अपनी बात रख चुके हैं। उन्होंने भाजपा से आग्रह किया है कि जल्द ही कोई निर्णय ले लिया जाए। गौरतलब है कि यूपी विधानसभा की सीटों को लेकर कई तरह के पेच है। कोरोना और अपना दल ने मामले को अटका दिया है। बताया जा रहा है कि भाजपा की ओर से जिनसे बात होनी है वे इस वक्त कोरोना पॉजिटिव हो गए हैं। ऐसे में ये पेच अब फंस चुका है कि आखिर सीटों का बंटवारा किस तरह से किया जाए। ऐसे में केसी त्यागी ने यह साफ कर दिया है कि अगर एक से दो दिन में भाजपा सीट को लेकर ऐलान नहीं करती है तो यूपी में जेडीयू अपने दम पर चुनाव लड़ेगी। ऐसे में कहीं ना कहीं जो ये अनबन है बीजेपी और जेडीयू के बीच वो साफ देखने को मिल रही है और यही वजह है कि जहां Bihar में विधान परिषद के चुनाव को लेकर यहां भी जो है वो सीट का बंटवारा नहीं हो पाया है। एक तरफ फिफ्टी फिफ्टी का फॉर्मूला लागू करने की बात जेडीयू की तरफ से कही जा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ यूपी में अब तक जनता दल यूनाइटेड को बीजेपी ने फंसा कर रखा हुआ है और यही वजह है कि एक दो दिन में अगर कोई ऐलान बीजेपी की तरफ से नहीं किया जाता तो जनता दल यूनाइटेड अपने दम पर यूपी में चुनाव लड़ सकती है। ऐसे में देखने वाली बात होती है कि आखिर क्या कुछ फैसला बीजेपी की तरफ से लिया जाता है और Bihar में भी विधान परिषद के चुनाव में कितनी सीटें बीजेपी और जनता दल यूनाइटेड को मिलती है। फिलहाल के लिए इतना ही। ज्यादा अपडेट के लिए आप बने रहिए News4Nation के साथ। नमस्कार।